नमस्कार दोस्तों, आपको मेरे यूट्यूब चैनल report panda में। दोस्तों आज की इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको बताऊंगा post office senior citizen scheme 2024 के बारे में। दोस्तों post office की सबसे पॉपुलर स्कीम जिसका नाम है senior citizen scheme. दोस्तों इस स्कीम में आपको केवल एक बार में ही पैसा जमा करना है और इस जमा पैसा के ऊपर आपको हर तीन तीन महीने पर ब्याज के तौर पर आपको पैसा मिलेगा। मतलब कि दोस्तों इस स्कीम में जमा पैसे के ऊपर क्वार्टरली आपको इंटरेस्ट मिलेगा। तो दोस्तों चलिए जान लेते हैं post office senior citizen scheme का क्राइटेरिया क्या है, इस स्कीम में कौन लोग पैसा जमा कर सकते हैं, क्या होगा age limit, post office senior citizen scheme में इंटरेस्ट रेट क्या चल रहा है अभी लेटेस्ट, senior citizen scheme के ऊपर टैक्स में बेनिफिट मिलेगी कि नहीं मिलेगी, टीडीएस कितना कटेगा और दोस्तों post office में इस स्कीम को लेने के लिए कैसे हमको आवेदन करना होगा, क्या डॉक्यूमेंट्स देना होगा। जी हाँ दोस्तों, senior citizen saving scheme से जुड़ी सारी जानकारी मैं आपको विस्तार से फटाफट बता देता हूँ। और दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक मेरे चैनल report panda को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर ले, ताकि मैं इसी तरह का इन्वेस्टमेंट से रिलेटेड वीडियो लेकर आता रहूँ। और दोस्तों अगर आप भी इस स्कीम का लाभ लेना चाहते हैं तो आप मुझे नीचे कमेंट में लिखकर ज़रूर बताएं। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों post office की senior citizen scheme वरिष्ठ नागरिकों के लिए है। दोस्तों post office की इस स्कीम में बैंक की फिक्स्ड डिपॉजिट से ज़्यादा ब्याज मिलता है। वरिष्ठ नागरिकों के लिए post office की यह स्कीम सबसे सुरक्षित निवेश का जरिया है। इस स्कीम के तहत पाँच साल के लिए पैसा निवेश किया जाता है। मैच्योरिटी के बाद इस स्कीम को तीन साल के लिए आप और एक्सटेंड कर सकते हैं, यानी बढ़ा सकते हैं। दोस्तों अब जान लेते हैं कि post office की इस स्कीम को कौन कौन व्यक्ति ले सकता है, क्या होगा क्राइटेरिया। तो दोस्तों वरिष्ठ नागरिक रिटायरमेंट के बाद SCSS account खोल सकते हैं, जिनका आयु सिक्सटी ईयर्स यानी सिक्सटी वर्ष या उससे अधिक आयु के बाद भी अकाउंट खोल सकते हैं। इवन VRS लेना वाला व्यक्ति जो कि पचपन वर्ष से अधिक लेकिन साठ वर्ष से कम है, वो भी इस अकाउंट को खोल सकते हैं। इस अकाउंट की मैच्योरिटी पीरियड पाँच साल की होती है। मिनिमम अमाउंट आप इस स्कीम में हज़ार रुपये से आप स्टार्ट कर सकते हैं। Maximum thirty lakh as a single account. अगर जॉइंट ओपन करना चाहते हैं तो मैक्सिमम अमाउंट सिक्सटी लैक्स। इस अकाउंट को नगद और चेक के जरिए खोला जा सकता है, लेकिन दोस्तों याद रखें कि एक लाख रुपए तक के अकाउंट खोलने के लिए कैश देना ज़रूरी है, तभी आप इस अकाउंट को खोल सकते हैं। अगर एक लाख रुपए से अधिक रकम से आप अकाउंट खोलना चाहते हैं तो आपको चेक देना अनिवार्य है, मैंडेटरी है। अब जान लेते हैं दोस्तों कि senior citizen saving scheme में कितना खाता खोल सकते हैं। तो दोस्तों वरिष्ठ नागरिक एक से अधिक अकाउंट खोल सकता है, पति या पत्नी दोनों एक साथ भी ज्वाइंट अकाउंट खोल सकते हैं। और दोस्तों ज्वाइंट अकाउंट होने की स्थिति में पहला व्यक्ति ही निवेशक माना जाएगा। SCSS को एक post office से दूसरे post office में आप ट्रांसफ़र कर सकते हैं ईजिली। इस स्कीम को एक साल बाद बंद करने पर जमा रकम पर आपको वन पॉइंट फाइव फीसदी का प्री क्लोजर चार्ज लगेगा और दो साल अगर आप बात बंद करते हैं तो आपको वन परसेंट का आपको पेनाल्टी चार्ज लगेगा।
दोस्तों अब जान लेते हैं कि post office SSC interest rate 2024 latest क्या है। तो दोस्तों अभी लेटेस्ट जो इंटरेस्ट रेट चल रहा है post office senior citizen saving scheme पे वह है 8.2% मिल रहा है। दोस्तों अब जान लेते हैं कि अगर कोई व्यक्ति 5 लाख रुपया जमा करता है या 10 लाख, 15 लाख या 30 लाख, तब उसको क्वार्टरली इंटरेस्ट कितना मिलेगा। तो दोस्तों मैं आपको कैलकुलेटर से कैलकुलेट कर बता देता हूँ कि अगर कोई व्यक्ति 5 लाख रुपया जमा करता है 5 साल के लिए तो 8.2% के हिसाब से उस व्यक्ति को 10,250 रुपये क्वार्टरली इंटरेस्ट मिलेगा। वहीं दोस्तों अगर कोई व्यक्ति 10 लाख रुपया जमा करता है 5 साल के लिए तो 8.2% के हिसाब से उस व्यक्ति को मिलेगा 20,500 रुपये क्वार्टरली इंटरेस्ट। वहीं दोस्तों अगर कोई व्यक्ति 15 लाख जमा करता है 5 साल के लिए तो 8.2% के हिसाब से उस व्यक्ति को मिलेगा 30,750 रुपये क्वार्टरली इंटरेस्ट। वहीं दोस्तों अगर कोई व्यक्ति 30 लाख रुपया जमा करता है 5 साल के लिए तो 8.2% के हिसाब से उस व्यक्ति को मिलेगा 61,500 क्वार्टरली इंटरेस्ट। दोस्तों अब जान लेते हैं टीडीएस एंड टैक्स सेविंग के बारे में। तो दोस्तों आप इस स्कीम में जो भी पैसा जमा करेंगे तो आपको टैक्स में बेनिफिट मिलेगी। अंडर सेक्शन एटी सी 1.5 लाख रुपए तक आप टैक्स बचा सकते हैं। और दोस्तों TDS is applicable on interest earn in a single financial year. अगर आपका 50,000 रुपये से ज़्यादा इनकम हो रहा है तो आपका टीडीएस कटेगा। दोस्तों आप जानते हैं कि how to open senior citizen saving scheme account and what are the documents required. तो दोस्तों आप अकाउंट ओपन करने के लिए आप just visit your nearest bank branch या post office ब्रांच। आप वहाँ पे जाके एक फॉर्म लेना होगा, उस फॉर्म को फिल करके आपको डॉक्यूमेंट्स में आपको Aadhaar card, PAN card, 2 passport size photograph देना पड़ेगा। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि जानकारी आपके लिए वैल्यूएबल होगी। तो आप मेरे इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के बीच, और दोस्तों मेरे चैनल report Panda को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।